हेलो दोस्तों, आज हम लोग MERN Stack के बारे में जानेंगे। MERN Stack क्या है, MERN Stack में कौन-कौन सी टेक्नोलॉजी आपको सीखनी है, कौन सी टेक्नोलॉजी का क्या रोल होता है इस स्टैक पर, और MERN Stack किस तरीके से काम करता है, इन सभी टेक्नोलॉजीज़ को यूज़ करके MERN Stack आपको क्यों यूज़ करना चाहिए, ये सारी चीज़ें हम लोग आज इसी वीडियो में देखने वाले हैं। सबसे पहले बात करते हैं MERN Stack क्या होता है। MERN Stack, सबसे पहले इसका फुल फॉर्म आप जान लीजिए कि MERN stack stands for M for MongoDB, E for Express JS, R for React JS और एन फॉर node JS. ये चारों मिलकर ही MERN Stack को बनाते हैं। एक एप्लीकेशन में इन चारों का अपना अपना रोल होता है। MERN Stack का इस्तेमाल करके आप एक कंप्लीट वेब एप्लीकेशन बना सकते हैं, चाहे वह डेटाबेस का काम करना हो या फिर आप बिजनेस लॉजिक लिखना चाहते हैं अपने बैकएंड में, या फिर आप यूज़र इंटरफेस क्रिएट करना चाहते हैं, ये सारा काम आप कर सकते हैं अगर आप MERN Stack सीखते हैं या फिर MERN Stack का यूज़ करके अपने एप्लीकेशन को बनाते हैं तो। और इसके लिए सिर्फ और सिर्फ आपको जावास्क्रिप्ट आना चाहिए, कोई खास बहुत कुछ आने की आवश्यकता नहीं है। सिर्फ जावास्क्रिप्ट अगर आप जानते हैं तो आप आसानी से MERN Stack को सीख सकते हैं और MERN Stack पे काम कर सकते हैं। थोड़ा सा और डेप्थ में हम लोग जानने की कोशिश करेंगे इसकी टेक्नोलॉजीज़ को, जिसमें से पहली टेक्नोलॉजी इसकी है mongodb। जी हाँ, mongodb। mongodb MERN stack में डेटाबेस लेयर का काम करता है, यानी कि डेटाबेस से रिलेटेड जो भी काम होगा वह सारा का सारा mongodb आपको करके देगा। mongodb एक नो एसक्यूएल डेटाबेस है। जैसे नॉर्मली क्या होता है, एसक्यूएल हम लोग यूज़ करते हैं। एसक्यूएल में जो डेटा स्टोर होता है वह रॉ और कॉलम के फॉर्म में होता है। हमने टेबल देखा होगा, टेबल माई वगैरह हमने यूज़ किया होता है, टेबल रहता है, उसमें रॉ और कॉलम के फॉर्म में हमारा डेटा स्टोर रहता है। बट mongodb में हमारा जो डेटा रहता है वह जेसन लाइक डॉक्यूमेंट के तौर पर स्टोर होता है, जिसे हम लोग रीड और राइट ऑपरेशन कर सकते हैं। अगर एक रियल वर्ल्ड एग्जांपल हम लोग देखें कि अगर हम लोग कोई एक ई कॉमर्स की वेबसाइट बना रहे हैं तो उस पर इसका क्या काम होता है, उस पर इसका क्या रोल रहता है, तो ये डेटा को स्टोर करने का काम करता है। अगर आप कस्टमर का डिटेल डिटेल रखना चाहते हैं, प्रोडक्ट का डिटेल रखना चाहते हैं, तो ये सारा डेटा कहाँ पर रहेगा, mongodb में स्टोर रहेगा। नेक्स्ट हमारा यहाँ पर है express JS. Express JS का क्या में क्या काम है यहाँ पर, express express JS की टेक्नोलॉजी क्या करती है MERN Stack में। express JS का इस्तेमाल करके आप बैकएंड का कोड लिखेंगे, यानी कि सर्वर साइड का कोड लिखेंगे। ये एक वेब फ्रेमवर्क है जिसका यूज़ करके आप बैकएंड का कोड यानी कि बिजनेस लॉजिक आप लिखते हैं। इसका यूज़ करके हम लोग एपीआई क्रिएट कर क्रिएट करेंगे, जिससे हम लोग फ्रंट एंड और बैक एंड दोनों में काम कर पाएंगे। तो ये सारी चीज़ मैं आपको दिखाऊंगा जब कोड देखेंगे तब। लेकिन express JS का काम होता है मेनली कि जो कस्टमर रिक्वेस्ट कर रहा है उस रिक्वेस्ट को समझना, उसको हैंडल करना और उस रिक्वेस्ट के बेस पर आउटपुट उसका जनरेट करना और उसको रिस्पॉन्स के तौर पर देना। ये काम होता है express JS का, यानी कि express JS completely business logic को हैंडल करता है, क्या चाहिए क्या देना है, ये सारी चीज़ें हैंडल करता है। साथ ही साथ ये हमारा डेटाबेस है जो कि mongodb था, उससे कम्युनिकेशन बनाने का काम भी करता है हमारे वेब एप्लीकेशन में। अगर हम लोग अपने एप्लीकेशन की बात करें, जो ई कॉमर्स की एप्लीकेशन हम लोग बात कर रहे थे, उस पर इसका क्या रोल रोल रहता है, तो इसमें जैसे ई कॉमर्स की एक वेबसाइट है जिस पर आप एक बटन है व्यू डिटेल, प्रोडक्ट की डिटेल आपको देखनी है, तो व्यू डिटेल में जैसे आप क्लिक आपने क्लिक किया वैसे ही आपको प्रोडक्ट की डिटेल वहाँ पर सामने दिखाई देती है। तो वो जो क्लिक किया, वो जो एक रिक्वेस्ट आपने किया यानी कि कस्टमर ने किया हमारे वेब सर्वर पर। तो हमारा जो वो रिक्वेस्ट है वो हैंडल करेगा कौन, express js हैंडल करेगा और उस रिक्वेस्ट के बेस पर हमें डेटा लाकर रिस्पॉन्स लाकर देगा। द नेक्स्ट टेक्नोलॉजी जो हम लोग यूज़ करते हैं वह यूज़ करते हैं हम लोग react JS. React JS JavaScript की एक लाइब्रेरी है, one of the most popular library है react js, जो कि काफ़ी ज़्यादा यूज़ होती है इंडस्ट्री में और इसकी जॉब अपॉर्चुनिटीज़ भी बहुत ज़्यादा है कंपेयर टू अदर लैंग्वेजेस या फिर फ्रेमवर्क हम लोग बात करें तो। react js क्या काम करेगा, react js आपको यूज़र इंटरफेस बना कर देगा। react js का यूज़ करके आप यूज़र इंटरफेस अलग अलग तरीके की यूज़र इंटरफेस क्रिएट कर पाएंगे, वो भी कंपोनेंट बेस्ड। जैसे हमारे ई कॉमर्स की वेबसाइट पर इस, इसका क्या काम रहता है, इसका क्या रोल रहता है, तो वहाँ पर जैसे एक बटन था व्यू डिटेल, तो वह जो बटन है वो बटन आप react js का यूज़ करके क्रिएट कर सकते हैं as a component. The next हमारी टेक्नोलॉजी है नोड, node js. तो नोड हमारे यहाँ पर एक रन टाइम इन्वायरमेंट के तौर पर काम करती है, जो हमें ये फीचर प्रोवाइड करता है कि हम लोग जावास्क्रिप्ट का कोड अपने सर्वर साइड पे एग्जीक्यूट करवा सकें, रन कर सकें। ये हमें फीचर node js प्रोवाइड करती है। अब समझिए कि ये सारी टेक्नोलॉजीज मिलकर एक साथ काम कैसे करती है। तो यहाँ पर हम लोगों ने देखा कि हमारे पास है mongodb जो कि डेटाबेस का काम करती है, express जैसे कि बैकएंड का काम करती है, बिजनेस लॉजिक हैंडल करती है, रिक्वेस्ट रिस्पॉन्स हैंडल करती है और फ्रंट एंड जो कि यूजर इंटरफेस क्रिएट करने का काम करती है। तो अगर हम लोग ई कॉमर्स की एक वेबसाइट बना रहे हैं mern stack का यूज़ करके, तो वहाँ पर हम लोग यूज़र इंटरफेस क्रिएट करेंगे react js का यूज़ करके, यानी कि हमने एक बटन बना दिया व्यू डिटेल और उस को हमने बनाया है React JS as a as a component, हमने उस बटन को बनाया होगा जिस पर क्लिक करेगा, क्लिक करते ही अब देखिए इसका काम करने का तरीका, react js ने क्या किया, react js का यूज़ करके हमने अपना यूज़र इंटरफेस बनाया और वहाँ पर जैसे ही क्लिक करते हैं वैसे ही ये एक रिक्वेस्ट के तौर पर हमारे express js के पास जाता है और वो उस रिक्वेस्ट को समझता है कि उस रिक्वेस्ट में क्या डिमांड किया गया है और उसके लिए उस डिमांड के लिए जो आउटपुट है उसको जनरेट करने के लिए अगर कोई बिजनेस लॉजिक एग्जीक्यूट करना है कोड, तो उस कोड को एग्जीक्यूट करता है। अगर जरूरत पड़ती है तो डेटाबेस में जो डेटा स्टोर है जो कि mongodb के थ्रू हम लोग कर रहे हैं, उस डेटाबेस से वो कम्युनिकेशन करता है और उस डेटाबेस से डेटा लेकर आता है, देन उसको मॉडिफाई कर सकता है अपने बिजनेस लॉजिक के अकॉर्डिंग और फिर उसको रिस्पॉन्स के तौर पर वापस से react js के पास भेज देने के फ्रंट एंड में भेज देता है, यूज़र इंटरफेस को भेज देता है, इसी यूज़र को वह डेटा या फिर जो भी उसका टास्क हो वो परफॉर्म होकर सामने दिखाई देता है। ये काम करने का तरीका है पूरा का पूरा mern stack का। अब बात करते हैं कि mern stack आपको क्यों सीखना चाहिए। देखिए mern stack सबसे बड़ी जो इसकी बात है वह है कि mern stack की जॉब अपॉर्चुनिटीज़ बहुत हैं, बट इससे ये भी प्रूफ होता है कि जॉब अपॉर्चुनिटीज़ बहुत है तो बहुत ज़्यादा लोग इसको सीख भी रहे हैं। अब जो कि बहुत ज़्यादा लोग सीख रहे हैं तो कंपटीशन भी मार्केट में उतना ही ज़्यादा बड़ा है इस स्टैक को लेकर, तो आपको ज़्यादा लोगों के साथ फाइट करना पड़ेगा। लोग सिर्फ बात करते हैं जॉब अपॉर्चुनिटीज़ की कि mern stack में बहुत ज़्यादा जगहों पर यूज़ होता है तो इसको सीखो, इसमें से आपको जॉब मिल जाएगी। बट ध्यान रहे कि जिस चीज़ की जितनी ज़्यादा पॉपुलैरिटी होती है उसमें उतनी ही ज़्यादा भीड़ होती है। लेकिन अगर नेगेटिविटी को हम लोग साइड में रखें तो हाँ, सच है कि जॉब अपॉर्चुनिटीज़ बाकी के फ्रेमवर्क या फिर बाकी के स्टैक के कंपेरिजन में आपको अच्छी खासी इसमें देखने को मिलती है। और इसको सीखने के लिए सिर्फ और सिर्फ आपको जावास्क्रिप्ट पता होना चाहिए, मतलब H T M L C S S तो पता होना ही चाहिए, लेकिन एक प्रॉपर लैंग्वेज की बात करें तो सिर्फ जावास्क्रिप्ट अगर आप जानते हैं तो आप mern stack को ईजिली सीख सकते हैं। काफ़ी ईजी टू लर्न है, काफ़ी ईजी टू डेवलप है, काफ़ी ईजी टू इम्प्लीमेंट है।
इसीलिए MERN Stack पॉपुलर है। इसके साथ ही साथ चूँकि पॉपुलर है तो इसका, इसकी जो कम्युनिटी सपोर्ट है वो बहुत ज़्यादा, यानी कि बहुत सारे डेवलपर आपको इसके मिल जाएंगे। आपको प्रॉब्लम, प्रॉब्लम की सॉल्यूशन ईजी तरीके से मिल सकती है स्टैक ओवरफ्लो या फिर अलग अलग जो कम्युनिटी है वहाँ पर, या फिर आप देखेंगे अपने आसपास में, देखिए किसी को भी उठा के देख लीजिए, उसको पकड़ के वो बताएगा कि वह react js सीख रहा है, तो आपको समझ में आ जाएगा कि इसकी पॉपुलैरिटी कितनी है। आप आसपास अपने आसपास में भी देख सकते हैं। तो क्यों सीखना चाहिए दोस्तों? क्योंकि इसकी जॉब अपॉर्चुनिटीज़ ज़्यादा है, इसके लिए आपको सिर्फ जावास्क्रिप्ट पता होना चाहिए, इसकी कम्युनिटी सपोर्ट बहुत ही बेहतरीन है और ये आपको फुल फ्रीडम प्रोवाइड करता है, कोई भी रिस्ट्रिक्शन नहीं है। आप कोड एकदम स्क्रैच से लिख सकते हैं और अपना एप्लीकेशन स्क्रैच से बना सकते हैं। इसमें कुछ भी तरीके की प्री, कुछ भी बिल्ट इन आपको मिलता नहीं है। हाँ, आपको पैकेजेस बहुत सारी मिल जाएगी, ये भी एक बहुत पॉजिटिव पॉइंट है कि अगर आप MERN Stack का यूज़ करते हो बहुत सारे पैकेजेस हैं जो आपका काम आसान कर सकती है अगर आप उनका सही तरीके से यूज़ करते हैं उस केस में। तो दोस्तों ये था पूरा का पूरा MERN Stack, कि MERN Stack क्या है, बाकी सारे डिटेल में हमने बात की। उम्मीद करता हूँ कि ये सारी चीज़ें आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गई। साथ में मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आपको थोड़ी सी जल्दी है तो आप क्या करें, आप, आप जाइए मेरे चैनल में, यहाँ पर Geeky Shows में पहले सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलना है। और यहाँ पर ऑलरेडी मैंने बना के रखा है MERN Stack का, बट MERN Stack का स्पेसिफिक प्लेलिस्ट मैंने नहीं बनाया जो मैं अभी क्रिएट कर रहा हूँ। उसका प्लेलिस्ट आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। देखिए ये वाली प्लेलिस्ट है जो अभी आप देख रहे हैं, वह इसी प्लेलिस्ट में आपको देखने को मिलेगी, MERN Stack mastery from novice to ninja, ये इसमें मिल जाएगी। लेकिन मैंने सब कुछ पहले से बताया, आप देख सकते हैं node JS, mongo DB, express JS, express JS 5 मैंने बताया है, एकदम जो अभी तक का लेटेस्ट वर्जन है वह। सो इसको अगर आप ओपन करते हैं आपको node.js सीखने को मिलेगा और फिर आप यहीं पर express js भी डिटेल में सीख सकते हैं, mongodb सीख सकते हैं, ये सारी चीज़ें आप सीख सकते हैं। यानी MERN Stack का आप नोड सीख रहे हैं, express js सीख रहे हैं और mongodb सीख रहे हैं इस प्लेलिस्ट से। बहुत ज़्यादा व्यूज़ है, आप देख सकते हैं लगभग 2 लाख से ज़्यादा लोगों ने इसको देखा है। टोटल 60 वीडियोज़ इस प्लेलिस्ट पर आपको देखने को मिल जाएगी। साथ ही साथ इसका जो चौथा पिलर है जो कि है react js, वो भी आप देख सकते हैं, उसके लिए मैंने यहाँ पर बनाया हुआ। बट ये पूरा प्लेलिस्ट आपको अभी देखने की आवश्यकता नहीं, आप सिर्फ और सिर्फ react js के लिए ये देखिए और आप अच्छे तरीके से react js में ज्ञान अर्जित कर सकते हैं। सिर्फ एक ये ऊपर वाला 2 घंटे का जो बेसिक टू एडवांस मैंने बनाया है, बस ये आपको देखना और कुछ भी आपको देखने की आवश्यकता है। हाँ, डेप्थ में जानना चाहते हैं तो आप इसको सीख सकते हैं, बट आप सिर्फ ये भी देखेंगे तो आपका काम हो जाएगा। और प्रोजेक्ट भी मैंने MERN Stack के बहुत सारे बना के ऑलरेडी रखा हुआ है, तो आप चाहें तो MERN Stack के लिए ये प्रोजेक्ट्स देख सकते हैं। अदरवाइज़ अगर आपके पास समय है और इस प्लेलिस्ट को अगर आप फॉलो करना चाहते हैं जो कि स्पेसिफिकली मैंने MERN Stack के लिए क्रिएट किया है, तो इस प्लेलिस्ट को ज़रूर से फॉलो कीजिए। यहाँ पर सिंपली अभी सिर्फ एक वीडियो है और अभी जो देख रहे हैं वही आपको इसके नीचे भी, इसके नीचे आपको देखने को मिल जाएगा। इस पर मेरा फोकस रहेगा पूरी तरीके से मर्न पे, इसको किस तरीके से यूटिलाइज़ करके आप अपने वेब एप्लीकेशन को जल्दी से बना सकते हैं, इन सब चीज़ों पर मेरा फोकस रहेगा। तो अगर आप MERN Stack सीखना चाहते हैं विथ ए आई, because मैं आपको इसमें ए आई भी बताने वाला हूँ कि ए आई कैसे आप ए आई फीचर कैसे ऐड कर सकते हैं, तो आप इस प्लेलिस्ट को जरूर से फॉलो कीजिए, इसको बुक मार्क करके आप रख सकते हैं। तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलना है और इस प्लेलिस्ट को फॉलो करना तो बिल्कुल भी नहीं भूलना अगर आप सीखना चाहते हैं MERN Stack। इस वीडियो को देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।